आपका क्या ले बताइए मैं तो बढ़िया हूं बस मेरे छोटा सा सवाल था मैं सोचा आपसे एक बार पूच लूँ आप पूचा पूचा क्या सवाल है वह कहते हैं कि जो कुरान का जो खुदा है और बाइबल का जो खुदा है वो दोनों सेम है कि अल्ग फखरग इतना है कि Old Testament को मुसल्मान मानते हैं old testament and new testament मैं ऐसे बुच कह रहे है मतलब क्या यह दों सही है ? क्लेम और फाइब किसने वह थो और तुमको सेम है यार ? यह तो गलत बात सुनके आपने जब आप निर्गमन के किताब में आप तीसरा अध्याय में 14 और 15 वचन पढ़ेंगे वहाँ पर Bible का खुदा ने अपना नाम साफ साफ बताया है कि उनका नाम है याखवे लेकिन कुरान में क्या है खुदा का नाँ? अल्लाः तो देखें यही पहला अंतर हमें पता चल जाता है और यह जो कुरान का खुदा है न वो कहता है कि मैं अबराहम का खुदा हूँ, आईसेक का खुदा हूँ याकुब का खुदा हूँ लेकिन वही खुदा ने खुद का नाम क्या रखा? वो उनको पता नहीं रहेगा क्या? ओ, सो नाम से ही अंतर हमें दिखता है याखवे और अल्लाव दूसरा पॉइंट क्या भई? दूसरा पॉइंट आप सुनोंगे ना आप शौक हो जाएंगे मतलब जो हम क्रिस्टियन्स मानते हैं हमारा जो खुदा है वो एक खुदा है लेकिन संख्या पूर्वक एक नहीं वहाँ पर कहा कै कि अल्लाव न्यूमरिक वन है मतलब इंच और वो लोग ट्रिनिटी को नहीं मानते हैं भाई हाँ वही एक बार जब मैं अपने मुसल्मान दोस्ते बात कर रहा था ट्रिनिटी के बारे में वो थोड़ा भड़ा गया था वो कहने लगा कि हम ट्रिनिटी पे भरोसा नहीं करते हैं अच्छा यह दूसरा पॉइंट है कि वो ट्रिनिटी को नहीं मानते हैं और क्या है? और यह तीसरा पॉइंट तो और भी शोकिंग है हम क्या कहते हैं? जीजस जो है सन अव गॉड है लेकिन अगर आप Quran पड़ेंगे और Allah का बयान को देखेंगे तो वो कहते है कि Allah का कोई बेटा नहीं है और बेटा नहीं जन सकता है उसका कोई पत्नी नहीं है तो Jesus Son of God नहीं है इसलाम में तो देखो यह खुदा कितना अलग हो गया और Bible में हम क्या पड़ते हैं पहले युहना के कताबें, दूसरा अध्या है, 223 में, पढ़के देख लिजी आप आतने, ओ, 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 अच्छा, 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 वो इसलिए उनको गुस्सा आता है, जब हम कहते हैं, कि जीजस सन अफ गॉड है, मतलब वो मानते हैं, सन अफ गॉड है और अगला पॉइंट के है ब्रदर, अरे ब्रदर उससे भी शौकिंग पॉइंट के आएं माले में, ट्रिनिटी तो वो रिजेक करते ही हैं, क्योंकि अल्ला का पार्टनर नहीं है, वो पत्नी नहीं है, वो बेटा नहीं जनेगा, अल्ला का बेटा नहीं हो सकता है, लेकिन जो Christians Trinity को मानते हैं, वो भी वो अल्ला ने गलत समझ लिया, अगर आप सूरा पांच में आयत नमबर 116 पड़ेंगे, तो वहाँ पर जो ट्रिनिटी का विवरन दिया, वो बिल्कुल गलत है, हम लोग क्या मानते हैं, मत्ते 28-19 के हिसाब से और बहुत सारे वाचन के हिसाब से Trinity में पिता, पुत्र और पवीतर ऩमें, बरेबद लेकिन उन लोग क्या मानते हैं, अल्ला, मर्यम और एशु, ये थोड़ी हम मानते हैं, अच्छा, तो वो जब Trinity कहते हैं, तो turtles 5-116 में Trinity, Allah, मर्यम और इशु है, लेकिन हम लोग तो मत्ते 28-19 में और काफी सारे वचन में ब के लिए बहुत ही बुनियादी फांडेशन पॉइंट है और वो पॉइंट को रिजेक करने के लिए ही शैतान ने जो है बहुत सारा तरीका डूंडा है क्या है वो अगर आप सूरा चार आयत नंबूर 157 पढ़ोगे ना वहाँ पर क्लियरली लिखा है कि येशु मसी ना सूली पर चड़े और येशु मसी ना सूली पर मरें मतलब येशु मसी सूली पर चड़ना मरना पुनरोतनों ना ये इसलाम से खाता ही नहीं है अरे बापरे हाँ इसलिए वो लोग बोलते कि इसा मसी को सूली इसलाम को सूली पर नहीं चड़ा है वो तो हमारा बुनियादी बात ह और इसका एतिहासिक सबूत है, फिर भी कैसे वो रिजेक्ट कर सकते हैं, स्ट्रेंज, और क्या पॉइंट है, यह जो अगला पॉइंट है, वो परमेश्वर के नेचर के उपर है, खोदा जो है वो भविश्य को अच्छे से जानता है, वो कभी भी नहीं बदलता है, अपने बातों को कभी भी चेंज नहीं करता है, बाइबल का खुदा कभी बदलता नहीं, हम इबरानिक के किताब में 13 अध्याय, 8 वचन में पढ़ते हैं, और उनके बातों में कोई भी बदलावट नहीं होती है, जेम्स याकुब के किताब पहला अध्याय, 17 वचन में पढ़ते हैं, लेकिन जब हम कुरान में पढ़ते हैं, कुरान में जो है, अल्ला जो है, अपने मर्जी के नुसार आयतों को चेज करता है, पता आपको, हाँ, ये थोड़ा मुझे भी अच्छा नहीं लेगा, क्या कहता है, खुदा ने इस जगत से इतना प्यार किया, कि उसने अपने लिए हमारे उध्धार के लिए अपना इकलौता पुर्तरे दे दिया, ताकि हम उध्धार पाए, मतलब बाइबल का खुदा है, वो पूरे जगत से प्रेम करता, लेकिन जब आप कुरान की बात करोगे, 32 आयत में 13 वचन को पढ़ी है, वहाँ पर आल्ला ने कुछ लोगों को नर्ग के लिए ही बनाया गया है, तो यहाँ पर बहुत बड़ अंतर है, कुरान की खुदा में और बाइबल के खुदा में, वाह, यह हुई ना बात, सबसे प्र नमबर 354 में, और सूरा नमबर 8 और 30 में, अल्ला को ग्रेटेस्ट डिसीवर बताया गया, मतलब जो आरबिक शद है, खैरल माकरीन, यानि कि अल्ला दोका देता है, लेकिन जब हम बाइबल पढ़ते हैं, पहला कुरुंतियों के किताब में, 14 अध्याय में, 33 वे बचन में, वहां पर लिखा है कि हमारा खुदा जो है उल्जन का खुदा नहीं है, लेकिन अगर आप इसलाम के खुदा के बारे में बात करें, ये शुपसी को सुली पर चड़ाया, नहीं चड़ाया, किसी को भी नहीं मालो, और आयत खुद कहता है कि He is greatest deceiver, यह बहुती डरावनी ची विश्कपरी है कि Bible का खुदा जो है आनंतकाल का आश्वासन देता है, लेकिन जब आप Quran पढ़ेंगे, वहां पर Quran का खुदा आश्वासन नहीं देता है, क्योंकि Muhammad खुद सूरा नंबर 46 में आयत नंबर 9 में कहते हैं कि मुझे पता नहीं मेरे साथ क्या होगा, लेकिन अग में जो है आनंतकाल का आश्वासन निलता है, बहुत बढ़िया है, आप जाने हो न स्वार, मैं तो जाना हूँ, मैंने इश्मस्री को सुईकाल कर लिया है, अरे, यह कैसा वाल था, जाओ का, और कोई पॉइंट बचा है, जी जी बिलकुल, अच्छा एक और है, बताईए, यह लास्ट वाला पॉइंट है, बहुत ही सिंपल है, अगर आप बाइबल और कुरान को दोनों को पढ़ोगे, तो दोनों की सिक्षा अलग-अलग है, अगर खुदा एक ही होता, तो वो सिक्षा को भी जो है, वो एक ही रखता, लेगिन दोनों में अलग-अलग है, बराबर अगर खुदा, अल्ला और याहवे दोनों सेम है, तो दोनों किताबों मैंसे प्रतिवाद नहीं होने चाहिए, इसके विरोधी है, उसके विरोध हो जानी चाहिए, दोनों में से एक सच है, लेकिन एतिहासिक बुनियाद में देखते हैं, तो बाइबल स्टॉंग है, और बस यही कहना चाहूंगा कि देखो, कोई भी बयान कोई भी कर लेता है, और अच्छा हुआ आपने यह सवाल आकर पूछा, और ऐसे ही पूछते रहिए, क्योंकि पूछने से ही क्लारीटी बिलती है, यह confusion दूर होता है, मैं करता हूं ब्रदर, मैं रिसर्च करता हूं, इसल सवाल को लेकर आए, क्या अल्ला और याहवे दोनों सेम है, नहीं है, जैसे मैंने उनको दस पॉइंट बताया, इस दस पॉइंट को आप भी स्टेडी कीजिए, और दोसर के ताथ शेयर कीजिए, और रिसर्च करते रहिए, प्रभव आपको आशिश वरे, गाटने सी,